नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। सभी लोगों का स्वागत है tricky maths education अड्डा पर। गणित का डर समाप्त। चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं हम लोग एक नए वीडियो सेशन की, जहां पर आप लोगों का प्रतिशत का एक और टाइप डिस्कस करने जा रहे हैं। इससे पहले मैंने आप लोगों को बहुत इंपॉर्टेंट वृद्धि और कमी वाला टाइप क्लियर किया था, जनसंख्या पर आधारित प्रश्न डिस्कस किया था। आज हम पढ़ने जा रहे हैं एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वो है पास और फेल पर आधारित प्रश्न। किसके ऊपर आधारित? पास और फेल पर आधारित प्रश्न। बहुत बार एग्जाम में इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है और आप लोग इसको कैसे क्लियर कर सकते हैं वो हम इस वीडियो सेशन के दौरान डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं इस इंपॉर्टेंट वीडियो सेशन की। तो देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, किसी परीक्षा के लिए उत्तीर्णांक चालीस परसेंट है। कितने परसेंट? अगर आपको वो एग्जाम क्रैक करना है तो आपको चालीस परसेंट कंपलसरी है। एक स्टूडेंट ने एक सौ पचासी अंक प्राप्त किए और पंद्रह अंकों से फेल हो गया, तो परीक्षा के अधिकतम अंक क्या थे? अधिकतम अंक का मतलब होता है मैक्सिमम मार्क्स या फिर पूर्णांक बोल सकते हो। चलिए, तो यहां देखो, अगर आपको पास होना है तो चालीस परसेंट कंपलसरी है। एक ये होनहार ज्ञानी प्राणी है जिसके एक सौ पिचासी नंबर आए, फिर भी पंद्रह से फेल हो गया। मतलब अगर इसको ये पंद्रह मिल जाते तो क्या हो जाता? पास, क्योंकि यही नंबर उसके क्या पड़ रहे थे? कम। मुझे ये बताओ, अगर मैं आपसे कहूं आप पास होना चाहते हो कितने परसेंट बनाओगे, तो आप कहोगे चालीस। और अगर मैं कहूं अगर आप पास होना चाहते हो तो नंबर कितने लाओगे? एक सौ पचासी थोड़ी लाओगे। एक सौ पचासी में तो वो ऑलरेडी फेल हो रहा है। कितने से फेल हो रहा है? पंद्रह। तो आप क्या करोगे? पंद्रह जोड़कर ही लाओगे तभी तो पास होगे। इसका मतलब उस परीक्षा का जो उत्तीर्णांक है वो कितना हो गया? दो सौ नंबर। परसेंटेज कितना हो गया? चालीस। चालीस परसेंट अगर दो सौ का है तो एक परसेंट दो सौ बटा चालीस, ये कितने का पड़ा? पांच का। और एक परसेंट पांच का है तो आप बताइए सौ कितने के पड़े? पांच इंटू सौ करोगे तो रिजल्ट आ जाएगा पांच सौ। बताइए कौन से ऑप्शन में है? सी ऑप्शन में मौजूद है। क्या मेरी बात समझ में आई? क्लियर हो चुका है? पास होने के लिए जो नंबर कम पड़ रहे हैं उनको क्या कर लो, जोड़ दो। कभी कभी ये भी होता है कि पास होने वाले नंबरों से ज्यादा लाया तो फिर अधिक वाले हमें घटाने पड़ते हैं, जैसे हमारे अगले प्रश्न में है। देखो, मैं हर एक टाइप क्लियर करूंगा कि भाई इसी प्रश्न को किस किस तरीके से पूछा जा सकता है, वो सारे डाउट्स आपके मैं क्लियर कर दूंगा। एक छात्र को परीक्षा उत्तीर्ण करने के लिए तीस परसेंट लाने थे, चार सौ साठ लाया, लेकिन पास होने वाले न्यूनतम अंकों से चालीस अंक अधिक लेकर आया। अब बताओ पूर्णांक क्या था? पास होना है तो भैया तीस परसेंट लाने पड़ेंगे। एक ज्ञानी प्राणी है जिसने चार सौ साठ लाया और चालीस अंक अधिक लेकर आ गया। कितने अंक अधिक लाया? चालीस। अब ये चालीस घटाओगे तो मुझे बताओ उत्तीर्णांक कितना आ गया? तीन सौ बीस। अगर फेल हो रहा कम पढ़ रहे हैं तो जोड़ दो, और अगर पास हो रहा और ज्यादा ला रहा है तो क्या कर लो, घटा लो। अब आप कह रहे हो पास होने वाले को तीस परसेंट चाहिए, क्वेश्चन कह रहा नहीं आपको चार सौ बीस चाहिए, तो वन परसेंट की वैल्यू चार सौ बीस बटा तीस, एक परसेंट पड़ा चौदह का, और आप बताइए सौ परसेंट चौदह इंटू सौ करोगे तो रिजल्ट आ गया चौदह सौ। बात समझ में आई, क्लियर है? पहले टाइप में कोई दिक्कत नहीं है, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अगर कट ऑफ से कम ला रहा है तो वो नंबर जोड़ के पास करा दो, कट ऑफ से ज्यादा ला रहा है तो घटाकर उसको उत्तीर्णांक पर लेकर आ जाओ। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। इसी में एक और टाइप बनता है जब वहां पर अंकों में तुलना नहीं होकर परसेंट में तुलना हो। किसी विद्यार्थी को उत्तीर्णांक चालीस परसेंट है, एक विद्यार्थी तैंतीस परसेंट लाता है, चाहिए उसको चालीस परसेंट, लाया तैंतीस और बयालीस से फेल हो गया। क्यों फेल हुआ भी? क्योंकि वो कट ऑफ से कम नंबर लेकर आया। तो मुझे ये बताओ, अगर आपको पास होना है तो चालीस परसेंट चाहिए, और एक ही ज्ञानी प्राणी है जिसे तैंतीस परसेंट अंक मिले, तो आप बताइए आपके हिसाब से कितने से फेल हुआ? सात परसेंट से। और क्वेश्चन कह रहा वो तो फेल हुआ कितने से? बयालीस से। जब परसेंट से परसेंट की तुलना हो तो जीत, हार, पास, फेल, कम, अधिक, देरी और पहले अंतर को दर्शाते हैं। तो यहां देखो पहले चालीस परसेंट लाने थे, लाया तैंतीस से, कितने का अंतर पड़ा? सात का, अंकों में बयालीस का। वन परसेंट कितने का पड़ा? सिक्स का। और हंड्रेड परसेंट कितने का पड़ा? सिक्स इंटू हंड्रेड, तो रिजल्ट आ गया सिक्स हंड्रेड। तो पहला अंकों वाला क्वेश्चन, दूसरा परसेंट पर तुलना। अब भैया जो हमारा सबसे महत्वपूर्ण टाइप है वो है हमारा नेक्स्ट वाला, जो पास और फेल पर बनता है और अधिकतर एग्जाम में यही पूछा जाता है। इससे पहले वाले क्वेश्चन मैंने इसीलिए बताए हैं कि बहुत सारे, चाहे ग्रुप डी हो गया या फिर सी टेट के एग्जाम्स हो गए, जितने भी टेट एग्जाम्स होते हैं, रीट वगैरह, इनमें बहुत सारे एग्जाम या पुलिस एग्जाम्स हो गए, U P police, M P, S S C G D वगैरह में ये पूछा जाता है इससे पहले वाला। लेकिन अब जो क्वेश्चन है ये बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, ten plus two, C G L pre, बहुत बार इन एग्जाम्स में ये क्वेश्चन बन चुका है, तो थोड़ा ढंग से समझना। यहाँ एक स्टूडेंट नहीं होकर दो स्टूडेंट की बात होगी, गलत नहीं करना है। आज के बाद आपका फेवरेट क्वेश्चन होना चाहिए, तब तो हमारी सीरीज का महत्व है कि अभी हम वाकई में जो प्रयास शुरू किया है वो सफल होने वाला है। और वो आप लोगों ने देखा होगा, अभी तक सिर्फ दो वीडियो जो इससे पहले है, उससे भी बहुत सारे अभी जो एग्जाम हुए थे उन एग्जाम में क्वेश्चंस देखने को वैसे के वैसे मिले हैं। तो बहुत महत्वपूर्ण रहेगी आपकी ये सीरीज। एक परीक्षार्थी ने तीस प्रतिशत अंक प्राप्त किए और एक सौ आठ अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया। चलो भाई देखो, एक हमारा एक परीक्षार्थी हो ना, देखो फोटो थोड़ा एडजस्ट कर लेना है ना, मैं अच्छा बना दूंगा वैसे तो, पर चलिए ये दो स्टूडेंट है हमारे पास। अब सुनिएगा, एक ने तीस परसेंट अंक प्राप्त किए और एक सौ आठ अंकों से फेल हो गया। एक सौ आठ से क्या हो गया? फेल हो गया। एक अन्य विद्यार्थी ने बावन प्रतिशत अंक प्राप्त किए और उत्तीर्ण होने वाले आवश्यक अंकों से चौबीस अंक अधिक लाया, तो परीक्षा का पूर्णांक क्या था? चौबीस अंक अधिक लाया, पास भी हो रहा है लेकिन चौबीस नंबर क्या ला रहा है? ज्यादा ला रहा है। अभी मैंने एक बात बोली थी, जब दो परसेंट की तुलना हो तो जीत हार, पास फेल, कम अधिक किसको दर्शाते हैं? अंतर को दर्शाते हैं, डिफरेंसेस को दर्शाते हैं। तो मेरे प्यारे साथियों, ये तीस परसेंट है, ये बावन परसेंट है, ये दो होनहार विद्यार्थी आपको फोटो दिख रहा होगा, इन दोनों के बीच गैप कितने का पड़ा? तो आप सभी एक ही बात कहेंगे, गैप बाईस का पड़ा। परसेंटेज में डिफरेंस बाईस का है। अगर मैं कहूं मुझे ये बताओ इनके अंकों का डिफरेंस कितने का है, तो मेरे प्यारे साथियों गलती से भी एक सौ आठ में से चौबीस मत घटा लेना। इस चीज को मैं क्लियर करूंगा एक बार अगली स्लाइड पर। अगर मुझे एक चीज बताओ, सौ नंबर लाने थे, एक कह रहा मेरे पांच नंबर कम आए, पंचानवे, मान लो पांच सौ का पेपर था और सौ नंबर पास होने के लिए चाहिए थे, एक कह रहा मेरे पांच नंबर अधिक आए, तो मुझे बताओ कितने आए? एक सौ पांच और सौ नंबर हमारे मान लो कट ऑफ रखी गई थी, तो मुझे बताओ इन दोनों के बीच गैप कितने का पड़ा? दस का। पांच, इसको सबसे इजी तरीका बताऊं, दस बजे आपको कहीं पर पहुंचना था, एक पांच मिनट पहले आ गया, एक पांच मिनट लेट आया, तो मुझे बताओ गैप जीरो का होगा या दस मिनट का? दस मिनट का गैप होगा। पांच मिनट की देरी और पांच मिनट पहले गैप दस का होता है। वैसे ही एक पांच अंकों से फेल हो रहा है और एक पांच अंकों से अधिक ला रहा है, तो गैप है ना दस अंकों का हो जाता है। लेकिन यहाँ एक और चीज आपको सबसे बेस्ट तरीका मैं बताता हूं, जो आज के बाद आपको डबल वाले कंपेयर में भूलना नहीं है। अगर दोनों पास हो रहे हैं तो दोनों के अंकों का डिफरेंस आएगा, दोनों फेल हो रहे हैं तब भी अंकों का डिफरेंस आएगा, लेकिन अगर एक पास और एक फेल हो रहा है तो अंकों का क्या आएगा? योग आएगा। समझ रहे हो? दोनों पास में देखो, ये सौ नंबर लाने थे, ये कह रहा मेरे तो एक सौ दस आ रहे हैं, ये कह रहा मेरे एक सौ पंद्रह आ रहे हैं, ये दस नंबर ज्यादा ला रहा है, ये पंद्रह नंबर, तो गैप फिर पांच का ही पड़ा। दोनों पास हो रहे हैं ना, इसलिए अंतर आता है। समझ रहे हो? इस वजह से आपको हमेशा ध्यान रखना है, दोनों पास तो घटाना है, दोनों फेल तो घटाना है, एक पास और एक फेल हो तो जोड़ना है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, एक पास एक फेल है तो अंकों का योग आएगा। एक सौ आठ और चौबीस जोड़ लीजिए तो हो गया एक सौ बत्तीस, जोड़ना पड़ेगा दोनों को। तो वन परसेंट की वैल्यू एक सौ बत्तीस बटा बाईस, सिक्स का और एक परसेंट सिक्स का है तो सौ परसेंट छह इंटू सौ करेंगे तो रिजल्ट आ गया छह सौ। और आप बताइए हमारा पूर्णांक कितना हो जाएगा? छह सौ। क्या मेरी बात समझ में आई?
आज के बाद ये प्रश्न गलत नहीं करना है। परसेंटेज का डिफरेंस डायरेक्ट दिख जाएगा, अंकों का डिफरेंस आपको उस टेबल से समझना है। दोनों पास होते तो यहां घटा के रखते, दोनों फेल होते तब भी घटा के रखते, एक पास और एक फेल हो तो दोनों को जोड़ के रखेंगे। जैसे लाभ हानि में भी होता है कि जब आगे लाभ हानि के क्वेश्चन कराऊंगा तो बात आपको वापस याद दिला देंगे। क्या मेरी बात क्लियर हो चुकी है? कोई कंफ्यूजन, कोई दिक्कत नहीं है? क्लियर है? ठीक है। अब देखो यहां पर भी तीन तरह के प्रश्न बनते हैं। सिर्फ मैंने क्या बोला, हर वेरिएशन क्लियर कराऊंगा। अगर प्रश्न ऐसा पढ़ लिया है ना तो फिर इसके ऊपर जितने भी टाइप बनते हैं ना वो आपको ढूंढने की जरूरत ही नहीं है, सारी चीजें एक ही वीडियो से क्लियर हो जाएगी। वैन आरे का भी पढ़ेंगे, आगे चल के मिश्रण का भी पढ़ेंगे, तो वो सारे डाउट्स क्लियर होते जाएंगे। अब देखो पूर्णांक का पूछ ले आए, एक चीज और पूछते हैं कि परीक्षा के उत्तीर्णांक क्या थे, परीक्षा के उत्तीर्ण होने का प्रतिशत क्या था, तो उसको क्लियर करते हैं। ये देखिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन इस प्रकार से। चलिए ये क्वेश्चन है हमारे पास। एक परीक्षा को परीक्षार्थी को तीस परसेंट अंक प्राप्त करके पांच अंकों से फेल हो गया। तीस परसेंट लाया और वो कह रहा फेल कितने से हुआ, पांच से। धीरे धीरे आप डायग्राम बनाना सीख जाओगे। एक अन्य को चालीस परसेंट अंक मिले और वो पास भी हो गया और दस अंक अधिक लेकर आया। वो दस अंक क्या लाया, अधिक लाया। तो इस परीक्षा के उत्तीर्ण होने के न्यूनतम अंक क्या थे, सिर्फ उत्तीर्णांक बताना, पूर्णांक नहीं बताना इस बार। तो मेरे प्यारे दोस्तों डिफरेंस कितने का पड़ा जल्दी से बताओ। तो आप सब लोग कहोगे डिफरेंस दस का पड़ा परसेंटेज में तो, और अंकों में अरे भाई एक फेल है एक पास है, पास फेल जुड़ते हैं तो अंतर पंद्रह का, तो वन परसेंट की वैल्यू पंद्रह बटा दस। अब बताइए सौ परसेंट लेके आ जाओ, यहाँ पर पूरे नंबर लेके आ जाओ एक बार, पंद्रह बटा दस इंटू सौ। तो आप बताइए अपना पेपर कितने नंबर का था, डेढ़ सौ का। पर क्या पूर्णांक पूछा क्या हमसे? नहीं, हमसे तो उत्तीर्णांक, न्यूनतम अंक को हम पासिंग मार्क्स बोलते हैं, उत्तीर्णांक। तो हम क्या करेंगे, इसके कितने नंबर आए थे तीस परसेंट, फिर भी फेल कितने से हुआ, पांच से। तो हम क्या करेंगे, अरे भी डेढ़ सौ का तीस परसेंट लाओ, डेढ़ सौ का तीस परसेंट ऐसे आता है अभी। तो आप बताओ कितने नंबर आए, पैंतालीस, फिर भी कितने से फेल हो गया, पांच से फेल हो गया। तो ये पांच नंबर क्या कर लो, जोड़ लो। तो मेरे दोस्तों पासिंग मार्क्स कितने हो गए, पचास हो गए। और अगर आप चाहो हम तो इससे सॉल्व करना चाहते तब भी कर सकते हो, डेढ़ सौ का चालीस परसेंट लाओ तो आएगा साठ, इसके ज्यादा नंबर आए थे कट ऑफ से तो वो दस घटाओगे तब भी आपका उत्तर पचास ही बनेगा। तो न्यूनतम अंक कितने हो जाएंगे, फिफ्टी हो जाएंगे। क्या मेरी बात क्लियर हो चुकी है? उम्मीद करता हूं एक एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा होगा। और वाकई में अगर आपको ये सीरीज कुछ लग रहा है, सीखने को मिल रही है ना, तो सब लोगों को एक जिम्मेदारी मैं हमेशा दे रहा हूं कि आपको कमेंट करके जरूर बताना है कि ये वीडियो सेशन आप लोगों को कैसा लग रहा है, और शेयर और लाइक करना आपकी खुद की जिम्मेदारी है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर तीसरा टाइप क्या बनता है इसी क्वेश्चन में? तीसरा टाइप ये बनता है कि आपको पूर्णांक पता करना सीख लिया, उत्तीर्णांक पता करना सीख लिया, अब उत्तीर्ण होने का प्रतिशत भी बताओ। चलिए पता करते हैं, डरने वाली बात नहीं है क्योंकि गणित का डर हमें समाप्त करना है। परीक्षा को चालीस परसेंट लाने थे, साठ से फेल हो गया। चालीस परसेंट लाने थे, साठ से क्या हो गया, फेल हो गया। दूसरे को पचपन परसेंट अंक लाने थे और उत्तीर्ण होने से पंद्रह अंक अधिक लाया, पास हो गया तो तभी तो अधिक लाया भी, पंद्रह अंक अधिक लाया। तो इस परीक्षा के न्यूनतम कितने प्रतिशत अंक चाहिए? चलो तो मेरे दोस्तों इन दोनों के बीच डिफरेंस कितने का, जीत हार पास फेल कम अधिक दो परसेंट की तुलना होती है तो अंतर पंद्रह परसेंट का। नंबरों में अंतर कितने का, एक कह रहा मेरे साठ कम पड़ गए और एक कह रहा मेरे पंद्रह ज्यादा आ गए, तो डिफरेंस बोलो कितने का पड़ा, कितने का पड़ा, पिचहत्तर का। तो आप बताइए वन परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? वन परसेंट की वैल्यू पिचहत्तर बटा पंद्रह इंटू कितना, सौ, पंद्रह से पांच बार, वन परसेंट की वैल्यू तो फाइव आ गया और सौ परसेंट के लिए हम गुणा सौ कर देंगे, पांच इंटू सौ करोगे तो रिजल्ट आ गया पांच सौ। लेकिन हमें पूर्णांक नहीं बताना था, हमें तो उत्तीर्ण होने के लिए न्यूनतम प्रतिशत लाना है। तो पांच सौ का चालीस परसेंट, पांच सौ का चालीस परसेंट। अब धीरे धीरे आप जब समझदार हो जाओगे तो डायरेक्ट भी लिख दोगे, बाकी तो ये तो तरीका है ही आपके पास। पांच सौ का चालीस परसेंट, पांच सौ बीस कितना हो गया दो सौ, और कितने से फेल हुआ था ये साठ से, तो ये साठ इसमें क्या कर लो, जोड़ लो। तो आप बताओ पासिंग मार्क्स कितने हो गए, दो सौ साठ। इससे सॉल्व करना चाहते हो तो पांच सौ का पचपन परसेंट लाओ और उसमें से पंद्रह घटा लो क्योंकि इसके नंबर ज्यादा थे। अब परसेंट लाना है तो देखो दो सौ साठ नंबर उसको ला रहे पासिंग के लिए, कितने में से, पांच सौ में से परसेंट के लिए गुणा सौ, पांचम पच्चीस, एक बचा पांच दूनी दस, बावन परसेंट उसको पासिंग होने का परसेंटेज आ जाएगा। तो अब बताइए इसमें किसी प्रकार का कोई कंफ्यूजन, कोई दिक्कत नहीं है। उम्मीद करता हूं आज का सेशन आप लोगों को जरूर अच्छा लगा होगा। वीडियो सेशन अगर अच्छा लगा हो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और सबको कमेंट करके जरूर बताना है कि आपको ये सीरीज कैसी लग रही है। Thank you, जय हिंद। पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, गणित का डर समाप्त।